आपने कभी चावल को फ़ैक्टरी में बनते हुए देखा है? जी हाँ, आज हम एक ऐसी फ़ैक्टरी में हैं जहाँ पे चावलों को बनाया जाता है और हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का सपना है 2024 तक हर बच्चों को यही चावल खिलाना है। तो क्या है ये चावल, कैसे बनता है, आइए पूरी जानकारी इस वीडियो में लेते हैं। Welcome back to YnM Foodie. तो आज हम आ चुके हैं कूट फूड की फ़ैक्टरी में। जैसे कि मैंने आपको इंट्रो में बताया कि हम एक ऐसे चावल के बारे में मतलब यहाँ पे आए देखने के लिए जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का सपना है 2024 तक, जैसे गांव देहात में जो कुपोषण के शिकार जो बच्चे होते हैं उनको ये चावल पहुँचाया जाए। अब ये क्या चावल है, ये कैसे बनता है, क्या इसका प्रोसेस है, सर से इसके बारे में हम आगे नॉलेज लेंगे। Thank you sir, पहले तो आपने हमें मौका दिया यहाँ पे वीडियो शूट का और पूरा दिखाने का। तो सर आपका नाम?
अनिल जावंधिया।
तो सर प्लीज़ बताइए इस fortified rice के बारे में।
Fortified rice भारत सरकार की एक स्कीम है ICDS, integrated child development services. इसके अंदर में भारत मिड डे मील की स्कीम चलाती है। आम तौर पे अपने देखा गया है अपने गांव देहात के अंदर में बच्चों के अंदर में कुपोषण, माल न्यूट्रिशन की काफ़ी शिकायत रहती है। उस कमी को पूरा करने के लिए भारत सरकार ने यह फैसला लिया है कि 2024 तक के मिड डे मील में जो भी चावल जाएगा वो फोर्टिफाइड करके वही उनको सर्व किया जाएगा, fortified rice करके सर्व किया जाएगा। तो FRK ये इस चावल का पूरा नाम है, fortified rice कर्नेल्स। अब ये बनता कैसे है?
जी जी, ये मेरा क्वेश्चन अगला था कि एक्चुअल में है क्या, थोड़ा मतलब ये बनता कैसे, ये क्या चावल होता है, इसमें क्या फ़र्क है नॉर्मल चावल में और इसमें?
आपके आमतौर पर देखा गया है कि बच्चों के अंदर में जो कुपोषण की शिकायत हो तो उसमें आयरन, विटामिन B12 और फॉलिक एसिड के शरीर में कमी पाई जाती है। इस कमी को पूरा करने के लिए ये राइस का एक प्रोसेस है जिसमें हम ये सारे मिनरल्स मिलाते हैं।
तो तब ये जाके फिर ये मतलब जो भी अब आगे प्रोसेस होगा, खैर वो तो हम बनते हुए पूरा देखेंगे। तो चलिए ये सारी बातें होगी, अब चलते हैं फाइनली फ़ैक्टरी के अंदर। और ये मैंने गेटअप पहले ही कर रखा है क्योंकि मुझे फ़ैक्टरी के अंदर जाना है और सारा वहाँ पर शूट करना है। तो अंदर चलते हैं, फिर देखते हैं कैसे वो बनता है। तो आपने जाना सब कुछ इसके बारे में, तो चलिए प्रोसेस पूरा देखते हैं। मोनिंदर भैया हैं हमारे साथ, भैया का नाम मोनिंदर है। तो भैया फिर अब बताइए कि करके फिर क्या इसका प्रोसेस रहेगा।
ये fortified rice का प्रोसीजर सर मैं बताता हूँ आपको। ये मार्केट से डायरेक्ट खेतों से या मार्केट से ख़रीदा हुआ टूटा चावल है, चावल की टुकड़ी।
ठीक है, ये टूटा चावल आता है, चावल की टुकड़ी,
हाँ, ये चावल की टुकड़ी हुई डायरेक्ट सेलरों से लिया जाता है, जो सेलर बनाते हैं, धान से निकला हुआ वहाँ से लिया हुआ, वहाँ से परचेज किया हुआ है।
ठीक है। तो वहाँ से ये धान से निकला हुआ
फिर इसको हम प्रोसीजर में लेते हैं। जब इसकी ग्राइंडिंग करते हैं, आटा बनाते हैं। आटे के लिए हम इस पल्पलाइजर को फुल्ली SS है, इसमें फुल्ली SS system से इसको लेते हैं, तब इसको प्रोसीजर में लेते हैं।
आटा बनता है, तो ठीक है, एक तरीके की चक्की
एक तरह की चक्की जैसे आटा बनाने का।
है आटा बनाने वाली।
तो ये देख लो यहाँ पे ये जा रहा है और इस पाइप के थ्रू ये वहाँ से ऊपर नीचे गिर रहा है। फिर इसके अंदर से पाउडर पिसता हुआ यहाँ से इस वाले से ऊपर जाते हुए फिर पूरा वहाँ पे वो देखिए, जैसे हमारी चक्की भी होती है ना नॉर्मल घर पे, घरों के पास, तो वहाँ पे भी ऐसा बोरा सा होता है, फिर वहाँ से ऐसे आके नीचे डायरेक्ट ये आपका ये बन रहा है। देखिए वहाँ से दिखाता हूँ आपको, ये देख लो आप। तो यहाँ पे हमारा पिस चुका है भैया। अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, यहाँ पे इसको वेट करेंगे,
इसका वेट करना है, वेट करके जितने का बैच बनेगा 200 केजी का, वो 200 केजी के 50-50 किलो के 4 बैग ले लेंगे।
4 बैग मतलब 4 बोरे बनेंगे 50-50 किलो के। तो उसको करने के बाद ये है जो हमने डालना है, जिसके लिए ये पूरा प्रोसेस जो मशीन लगी है भाई साहब ये है, इसको मिक्स करना है चावलों के साथ, जैसा आपको सर ने बताया था। ये है प्रीमिक्स, तो इसमें आपके विटामिन्स, मिनरल्स
हाँ, ये है प्रीमिक्स, इसमें विटामिन है, मिनरल्स भी है, इसमें फॉलिक एसिड और विटामिन B12 वो है और आयरन है।
जो बच्चों के पोषण में मतलब खुराक में ज़रूरत होती है, वो सारी चीज़ें इसके अंदर है। तो इसको चावल पे मिलाने के लिए भाई साहब ये पूरी मशीन वहाँ तक है ना जो वो है, सारा खेल इसी चीज़ का, इसको मिक्स करना है चावलों के साथ। तो ये कितना जाएगा भैया 200 किलो में?
200 किलो में 6 किलो जाएगा जी।
200 किलो में आपका ये 6 किलो जाएगा। तो ये देख लो भाई, हमारा ये चावल का जो आटा था वो अब इसके अंदर जा रहा है। तो ये जो मशीन है वो वहाँ जा रही है, और जो प्रीमिक्स और जो मिनरल्स था वहाँ पे डालेंगे भैया, प्रीमिक्स होगा वो वहाँ डालेंगे, ठीक है।
हाँ, हाँ, वहाँ डालेंगे, ये प्रीमिक्स रखा है, इसको वहाँ डालेंगे ये आटा।
तो मैं ऊपर चढ़ के एक बार देख लूँ, आइए फिर एक बार ऊपर चढ़ के आपको दिखाता हूँ।
हाँ हाँ,
चलिए इसके अंदर देखते हैं किस तरीके की मशीन है, थोड़ा ध्यान से यहाँ पे रखेंगे। ये देख लो भाई, ये है मशीन। अभी ये इसके अंदर अभी सिर्फ जा रहा है, अभी ये मशीन शुरू नहीं हुई है। आप देख सकते हो मशीन अभी बंद है। फिर ये मिक्स करेगा, इसको अच्छे से मिक्स करेगा ताकि वो सारा इसके चावल के अंदर मिक्स हो जाए। तो जब तक प्रोसेस हो रहा है चावल का, मैं कूट फूड के बारे में आपको बता दूं। चावल का प्रोसेस तो चलिए चलता रहेगा, बट जो इनके अपने खुद के प्रोडक्ट है, जैसे कि आपके कुकीज़ हो गए, खाकरा हो गए, ड्रैगन बॉल्स हो गए, वो इनके मतलब काफ़ी सारे प्रोडक्ट हैं। तो स्क्रीन पे इनकी वेबसाइट आ रही होगी, तो वेबसाइट पे जाके आप इनके प्रोडक्ट को बल्क में परचेज कर सकते हैं। अगर आपको छोटी क्वांटिटी में चाहिए तो अमेज़न में आपको मिल जाएगा। कूट वहाँ पे डालिए, कूट फूड, वहाँ पे आपको काफ़ी तरीके की वैरायटी यहाँ पे मतलब इनकी मिल जाएगी, जितने भी इनके प्रोडक्ट हैं। तो कम क्वांटिटी में चाहिए तो अमेज़न पे आप जा सकते हैं, बल्क में चाहिए तो स्क्रीन पे नंबर आ रहा होगा, इनकी वेबसाइट है, वहाँ पे जाके इनको आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो फिर वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं, चलते हैं अपने प्रोसेस की तरफ आगे। तो यहाँ तक का प्रोसेस हमने देख लिया था, मिक्सिंग सारी देख ली थी। ये है मिक्सिंग निकल के जो आई है, ये देखिए। अब ये इसके बाद जाएगा इस मशीन में। ये जो मशीन है यहाँ देखिए, ये देखिए ये जा रहा है यहाँ पे, ये अब इस मशीन के थ्रू जा रहा है ऊपर। और इस मशीन के बाद सर अब यहाँ पे बताइए अब क्या प्रोसेस है, ये यहाँ से क्या हो रहा है?
इसके बाद प्रोसीजर रहेगा इसको चावल की शेप देने का। ये एक्सट्रूडर है, एक्सट्रूडर से अब चावल की शेप निकलेगी।
शेप
यहाँ से ऑपरेशन, वहाँ पैनल से ऑपरेशन रहेगा, फिर इसके चावल की शेप निकलेगी।
एक्सट्रूडर में आपको बता दूं हर तरीके की मशीन होती है जिसके अंदर जैसे आप कुछ भी बना रहे हो तो उसके अंदर वो शेप बनाने वाला काम करता है, उसको एक्सट्रूडर कहते हैं।
हाँ, अब चावल की शेप बनेगी इसमें, एक्सट्रूड होके हीटर वगैरह लगे हुए हैं इसमें।
ठीक है, इसमें हीटर वीटर वाले लगे हुए हैं। अब इसमें चावल बन रहा है, जैसे पहले चावल था फिर आटा बना, फिर आटा से अब दोबारा चावल बन रहा है। इस मशीन के अंदर जा रहा है, ये पूरा आपको खोल के दिखा नहीं सकते। तो वहाँ से देखिए वो चावल आ रहा है और अब ये यहाँ पे आएगा। ये देखिए यहाँ पे ये आना शुरू हो गया है और थोड़ा थोड़ा करके इसमें पानी डाल रहे हैं। तो यहाँ पे मिक्स हो रहा है। और यहाँ पे अब ये कितना टाइम लगेगा भैया यहाँ से लेके वहाँ तक आने में?
यहाँ से वहाँ तक निकलने में 2-3 मिनट लगेंगे।
2-3 मिनट में ये यहाँ से इस मशीन के थ्रू, अगर आप बोलेगा मशीन खोल के दिखाओ तो इस मशीन के अंदर कुछ भी नहीं है, हमने खोल के देख लिया, बॉक्स ही है एक और, तो इसके अंदर कुछ नहीं दिख रहा। तो चलिए अब इसको आने देते, जब यहाँ पे आएगा निकलेगा तब आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो लो जी आपके चावल के शेप बन के रेडी हैं। तो भैया फिर अब अगला ये क्या हो रहा है? जैसे ये तो चावल बनते हुए जा रहे हैं, ये तो शेप बन गई, अब नेक्स्ट
अब इससे ये रोस्टर में प्रोसीजर होगा, ये रोस्टर में जाएगा।
अच्छा ये रोस्टर में जाएगा रोस्ट होने के लिए।
इसमें चावल की शेप बन के रेडी हो गया।
दिखाना भैया जरा चावल, ये देखो भाई, अरे भाई साहब ले जी टूटा चावल मिनरल के साथ मिलके बढ़िया हो गया है।
यहाँ पे भैया बता रहे हैं ये जो fortified rice है इसको डायरेक्ट यूज़ नहीं कर सकते, इसको डायरेक्ट नहीं खा सकते, क्योंकि इसके अंदर जो विटामिन और मिनरल्स है वो काफ़ी ज़्यादा मात्रा में है। तो इसको 100 किलो नॉर्मल राइस के साथ 1 किलो ये fortified rice यूज़ करा जाएगा, तब जाके ये खाने लायक होगा।
चलो अब भैया नेक्स्ट,
ये यहाँ से एयर ब्लोवर के थ्रू, हवा के थ्रू और इस पाइप में ऊपर जाके रोस्टर के लिए जा रहा है। ये पाइप में
अब ये रोस्ट होने के लिए जा रहा है, तो ये पाइप के थ्रू यहाँ से होता हुआ ये इस मशीन में जा रहा है। असली मशीन है ये। 1 घंटे तक इसमें ऐसे ऐसे राउंड राउंड अपना चलता रहेगा, उससे मतलब करारा बनेगा,
हाँ राउंड करता है। हाँ, वो इसमें मॉइस्चर रिमूव होगा, 10% मॉइस्चर देना होगा इसमें।
मॉइस्चर रिमूव होगा।
लास्ट जब निकलेगा फाइनल, जब 10% मॉइस्चर होगा
ये सारा टेक्निकल टर्म है, कितना परसेंट मॉइस्चर रहेगा, कितना निकलेगा, वो सब चीज़ें इतना डीपली डिटेल में नहीं देखेंगे, बट लेकिन हाँ इसमें रोस्ट हो रहा है और फाइनल ये 1 घंटे बाद आपका चावल बनके रेडी है।
रेडी निकलेगा।
तो चलिए फिर इसको पूरा रोस्ट होने देते हैं, 1 घंटे के बाद जब फाइनल हो जाएगा तो आपको उसकी फाइनल शक्ल दिखाऊंगा। तो चलिए इसको पहले होने देते हैं। तो भाई ये देख लो अंदर का नज़ारा, मैंने थोड़ा सा रिक्वेस्ट करा है भैया को प्लीज़ दिखा दो, क्योंकि इसमें से ना भपका आ रहा है बहुत ज़्यादा, काफ़ी हाई टेम्परेचर है इसके अंदर। तो ये देख लो ये लेयर है, अगर आप ध्यान से देखोगे धीरे धीरे मशीन जा रही है, इसके अंदर ये चावल रोस्ट हो रहा है और ऐसे करके ये नीचे आ रहा है। अगर आप नीचे देखोगे तो नीचे ये नीचे बिल्कुल आके यहाँ से फिर ये देखिए ऐसे गिर के फिर ये देखिए यहाँ से ये बाहर आ रहा है।
फिर इस मशीन में भैया मुझे बताएंगे इस मशीन में क्या हो रहा है?
ये कूलिंग करने के लिए, ये ठंड, हाँ ठंड।
कूलिंग, अच्छा ठंडा करने के लिए है ये मशीन। तो यहाँ से बिल्कुल आगे जाके अगर आप देखेंगे यहाँ पे, ये देखिए भाई, ये हमारा, कुछ लोग आप कमेंट करेंगे हाथ क्यों लगा रहा है, भाई हाथ धो के साफ करके अंदर घुसने दिया है, दिख नहीं रहा है बिल्कुल ये हाइजीनिक तरीके से। तो ये चावल देखिए बिल्कुल बन के हमारे रेडी है। ये देखिए भाई क्या टेक्नोलॉजी आ गई है यार, टूटा चावल उसको फिर आटा बनाया, उसमें मिनरल ऐड करके दोबारा वापस ये चावल बन गया। ये देखो भाई, ये आपका देखो कितना खिला खिला चावल बन के ये रेडी हुआ है। तो इसके बाद फिर यहाँ पे देखिए ये ऐसे मशीन जाएगी पूरी, ऊपर ये पाइप देखिए, यहाँ से देखिए ये बिल्कुल अंदर नीचे जाके ना यहाँ से ऐसे जा रहा है और बिल्कुल ऊपर से होते हुए और ये ऐसे जाते हुए ये डायरेक्ट इस मशीन में पैक हो रहा है। अच्छा भैया मुझे एक छोटी सी चीज़ बताइए, यहाँ पे इस मशीन में भी कुछ काम हो रहा है?
इन मशीन में पैकिंग मशीन के लिए ये हॉपर है ऊपर, इसमें स्टोरेज हो जाता है। फिर ये बैग पैकिंग के लिए 25 किलो 50 केजी, हाँ ये स्टोरेज हो जाएगा।
अच्छा स्टोरेज के लिए है।
फिर ये बैग लगा नीचे तो 50 केजी 25 केजी का ये पैकिंग रहेगी।
अच्छा ये 25 केजी की पैकिंग रहेगी।
ये 25 केजी की पैकिंग होगी।
और इसके बाद आपका फिर यहाँ पे देखिए ये 25 किलो की पैकिंग के हिसाब से ये बन के रेडी है। तो fortified rice जो कि हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का सपना है 2024 तक हर बच्चे को यही चावल खिलाने हैं। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मिलते हैं ऐसी किसी अच्छी वीडियो में। Thank you so much.